जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज बात करते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस में जो वैकेंसी निकला है, टोटल वैकेंसी है साठ हज़ार दो सौ चवालीस। तो पूरा जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, पूरा बताऊंगा कितना कैटेगरी का कितना वैकेंसी है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है, पूरा बताऊंगा कितना हाइट चाहिए, कितना रनिंग करना पड़ेगा, पूरा बताऊंगा क्या क्या एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, और Tagda Fauji चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इधर देख सकते हो आप, ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार, ठीक है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड, ये जो विज्ञापन है, नोटिफिकेशन है, आप इस वेबसाइट में जो है देख सकते हो, ठीक है। ये जो वेबसाइट है इसमें जाके आप आराम से पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके आप इस नोटिफिकेशन को आराम से देख सकते हो। तो आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं। इसमें देखिए लिखा है कि पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार तेईस। उत्तर प्रदेश पुलिस में पुरुषों एवं महिलाओं के लिए आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर पेमेंट पाँच हज़ार दो सौ से लेके बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे दो हज़ार नए वेतनमान में वेतन मैट्रिक्स रूप इक्कीस हज़ार सात सौ के अंतर्गत निम्नलिखित रिक्त पदों को भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। अभी बता रहा है कि ये जो आपका जॉब है इसका बेसिक आपका सैलरी होगा इक्कीस हज़ार सात सौ होगा। तो ये आगे बात करते हैं, वैकेंसी देख लेते हैं एक बार। इधर देखिए जो अनारक्षित है, अनारक्षित यानी कि you are category, मतलब अनरिजर्व कैटेगरी, ठीक है, इनके लिए वैकेंसी है चौबीस हज़ार एक सौ दो है vacancy. E W S, E W S यानी कि जो जनरल कैटेगरी का कुछ हिस्से का लोग जो इस सर्टिफिकेट बना सकते हैं उनके लिए वैकेंसी है छः हज़ार चौबीस। इसके बाद बात करते हैं अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि O B C, other backward classes, इनके लिए है ओ बी सी के लिए सोलह हज़ार दो सौ चौंसठ। इसके बाद बात करते हैं अनुसूचित जाति यानी कि S C category, schedule caste category के लिए है बारह हज़ार छः सौ पचास। अनुसूचित जनजाति यानी कि S T category, S T category के लिए है बारह सौ चार। तो टोटल वैकेंसी है साठ हज़ार दो सौ चवालीस है टोटल वैकेंसी, जो कि पूरे UP police के इतिहास में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है इस साल। तो बहुत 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 बड़ा अपॉर्चुनिटी है आप लोग UP police में भर्ती होने का, ठीक है। तो आइए आगे बात करते हैं, पूरा नोटिफिकेशन को एक बार देख लेते हैं। इधर देखिए, आरक्षी नागरिक पुलिस के पद पर भर्ती हेतु पुरुष एवं महिलाएं भर्ती पात्र होंगे, यानी कि मेल एवं फीमेल कैंडिडेट जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा के पूर्व किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तित की जा सकती है। मतलब जो है वैकेंसी बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, कभी भी नोटिफिकेशन में बता देगा। भर्ती किसी भी समय या भर्ती के किसी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त की जा सकती है। मतलब इसको कैंसिल भी कर सकते हैं इस वैकेंसी को, ये जो नोटिफिकेशन को, ठीक है। तो आइए आगे बात करते हैं। इसका ऑनलाइन जो आवेदन है, ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होगा 27 दिसंबर 2023 से लेके चलेगा लास्ट डेट 16 जनवरी 2024 तक। मतलब मान लीजिए दिसंबर महीना का पाँच दिन, 27 दिसंबर को ले लीजिए तो 27, 28, 29, 30, 31, इसमें पाँच दिन हो गया और जनवरी का है 16 दिन, ठीक है, 16 दिन टोटल हो गया 21 दिन। तो 21 दिन समय दे रहा है तो बहुत ही कम समय दे रहा है। वैसे वेबसाइट बहुत ही स्लो रहेगा तो आप लोग जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। आप लोग ट्राई कीजिएगा एकदम अर्ली मॉर्निंग में, नहीं तो रात को बारह एक बजे उस समय आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन कर लीजिएगा, क्योंकि उस समय वेबसाइट थोड़ा स्मूथ रहेगा, ठीक है। आवेदन शुल्क जो है, एग्जामिनेशन फ़ी जो है, इसमें चार सौ रुपये का फ़ी ले रहा है, बहुत ही ज़्यादा है चार सौ रुपये। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, ठीक है, भारत का नागरिक होने से आप जो है इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। इसके लिए आप यदि दूसरे स्टेट से होते तो आप जनरल कैटेगरी में माना जाएगा आपको, ठीक है। और आप यदि S T, S C, O B C, E W S हो तो सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ यूपी का होना चाहिए, ठीक है, यूपी का होना चाहिए। आइए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देख लेते हैं, इसके बाद देख लेते हैं क्वालिफिकेशन। भारत में विधि द्वारा स्थापित बोर्ड द्वारा दसवीं एवं बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष अर्हता होनी आवश्यक है। यानी कि आपको कोई सा भी बोर्ड का, कोई सा भी स्टेट बोर्ड का बारहवीं पास होना चाहिए, ठीक है, दसवीं एवं बारहवीं, मतलब बारहवीं पास आपका होना चाहिए, ट्वेल्व पास, ठीक है, ट्वेल्व पास आपका होना चाहिए आपको, कोई से भी स्टेट बोर्ड से होने से ही हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। वीडियो को एकदम आराम से देखिएगा, एकदम पूरा डिटेल्स में मैं बता रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, देखिए आवेदन करते समय अभ्यर्थी को अपेक्षित शैक्षिक अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए तथा उसके अंकल अंक तालिका, उसके अंक तालिका अथवा प्रमाण पत्र तत्समय उसके पास उपलब्ध होने चाहिए। अपेक्षित शैक्षिक अर्हता हेतु परीक्षा में सम्मिलित हुए अथवा सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी पात्र ना होंगे। ठीक है, तो आपका जो है पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये नहीं कि आप एग्ज़ाम दोगे, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। आपके पास होना चाहिए, ट्वेल्व पास होना चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। इसमें जो है नेलिट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, आपका जो है नेलिट सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक की सेवा की हो या फिर नेशनल कैडेट को एनसीसी बी सर्टिफिकेट होना चाहिए आपको, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसके बाद बात करते हैं आयु, जो कि पुरुष के लिए 18 से लेके 22 साल तक और महिलाओं के लिए 18 से लेके 25 साल तक आपका एज लिमिट होना चाहिए। और इधर देखिए, परंतु अन्य पिछड़ा वर्ग मतलब ओबीसी, एससी, एसटी इन लोगों के लिए जो कि उत्तर प्रदेश के मूल निवासी उन्हीं के लिए छूट दिया जाएगा, ठीक है, दूसरे स्टेट के लिए छूट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं और क्या-क्या इसमें है। इधर देखिए एक टिप्पणी है, नियुक्ति के लिए ऐसा पुरुष अभ्यर्थी पात्र ना होगा जिसके एक से अधिक पत्नियां जीवित हो या ऐसे महिला अभ्यर्थी पात्र ना होगी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया हो जिसका पूर्व से एक पत्नी जीवित है। मतलब आपका दो तीन शादी नहीं होना चाहिए। और ऐसे महिला जो पहले से एक पुरुष को शादी किया हो जिसका ऑलरेडी एक बीवी है, इन लोगों को भर्ती नहीं किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। इधर इस टिप्पणी में बताया गया है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद बात करते हैं लिखित परीक्षा। इसमें देखिए, ऐसे अभ्यर्थियों जिनके आवेदन पत्र प्रथम दृष्टया से ही पाए जाएंगे से ऑफलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। लिखित परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न पत्र रखा जाएगा। लिखित परीक्षा 300 मार्क का होगा, ठीक है, जिसकी समयावधि दो घंटे की होगी। मतलब 300 मार्क का क्वेश्चन, 300 मार्क का एग्ज़ाम होगा और दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। इसमें देखिए चार विषय रहेगा, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, हाँ, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता तथा मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि ठीक है, एवं तार्किक क्षमता, जिसमें कि डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेगा, हर एक क्वेश्चन का दो दो मार्क, मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन इंटू दो मार्क इक्वल थ्री हंड्रेड मार्क, ठीक है। तो दो घंटे का टाइम है, टू आवर्स, टू आवर्स, ठीक है। दो घंटे का टाइम में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन को आंसर करना है, तब आपको जो है तीन सौ मार्क मिलेगा आपको, ठीक है। और इधर देखिए एक चीज़, आप यदि गलत आंसर करते हो तो आपसे जो है प्रत्येक प्रश्न से ज़ीरो पॉइंट फाइव काटा जाएगा, ठीक है। ये ध्यान पे रखिए, यदि कुछ भी गलती करते हो एक भी क्वेश्चन तो आपसे जो है ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क काटा जाएगा। मतलब दो क्वेश्चन यदि गलत करते हो, ठीक है, दो क्वेश्चन यदि गलत करते हो तो आपसे एक मार्क काटा जाएगा, ध्यान पे रखना ये बात। तो जो क्वेश्चन नहीं आता है उसको आंसर ही मत करो, ठीक है, छोड़ दीजिएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, ये जो है ऑफलाइन बेस्ड टेस्ट होगा, मतलब कोई स्कूल में जाके आप ओ एम आर शीट भर के आप जो है परीक्षा देंगे। इसके बाद बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन होगा यदि, ठीक है, क्वेश्चन का जो है नॉर्मलाइजेशन होगा, अलग-अलग डेट पे क्वेश्चन लिया जाएगा, एग्ज़ाम लिया जाएगा, तो इसलिए नॉर्मलाइजेशन होगा। इसके बाद बात करते हैं और आगे देख लेते हैं। इधर देखिए, लिखित परीक्षा, अभिलेखी की संवीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा के प्रवेश पत्र यथा समय बोर्ड के वेबसाइट, मतलब बोर्ड के वेबसाइट में जो है उपलब्ध कराया जाएगा। ओ एम आर शीट या फिर मेरिट लिस्ट या फिर फिजिकल टेस्ट का कुछ भी हो, वो इस वेबसाइट में जो अपलोड हो जाएगा, आप लोग इधर से डाउनलोड करके देख सकते हो। अभी देखते हैं फिजिकल टेस्ट, ठीक है। फिजिकल टेस्ट में आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मांगा जाएगा, ठीक है, उस समय आपका डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। अभी देख लेते हैं हाइट, हाइट के बारे में देख लेते हैं। सामान्य अन्य पिछड़े वर्ग और अनुसूचित जातियों के पुरुष अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए, मतलब you are, O B C, ठीक है, एस सी, इन लोगों के लिए 168 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए हाइट, ठीक है दोस्तों। और एस टी कैटेगरी के लिए, एस टी कैटेगरी के लिए जो है 160 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर होना चाहिए आपका एस टी कैटेगरी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सीना जो है आपका चेस्ट होना चाहिए नॉर्मली आपका 79 सेंटीमीटर होना चाहिए U R category, O B C, S C category के लिए, और आपको एक्सपांड करना पड़ेगा और 5 सेंटीमीटर यानी कि चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और एस टी कैटेगरी के लिए 77 सेंटीमीटर, ठीक है, 77 सेंटीमीटर, और आपको एक्सपांड करना पड़ेगा और 5 सेंटीमीटर यानी कि 82 सेंटीमीटर। ये देखिए न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीने का फुलाना अनिवार्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, महिलाओं के लिए, अभी महिलाओं के लिए है जो है U R category O B C S C category के लिए one fifty two, one fifty two centimetre होना चाहिए और एस टी कैटेगरी के लिए वन फोर्टी सेवन सेंटीमीटर होना चाहिए। वज़न आपका न्यूनतम चालीस किलोग्राम महिला अभ्यर्थी के लिए होना चाहिए, ठीक है, वज़न। तो पुरुष का वज़न जो है नॉर्मली हाइट के हिसाब से नॉर्मली होना चाहिए। अभी बात करते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी। इसमें आपको पुरुष के लिए जो है, पुरुष के लिए आपको 4.8 किलोमीटर रनिंग करना है, 25 मिनट में कंप्लीट करना है। बढ़िया है, 25 मिनट के आपको 4.8 किलोमीटर रनिंग कंप्लीट करना है। और महिला अभ्यर्थी के लिए 2.4 किलोमीटर, मतलब लगभग ढाई किलोमीटर जो है दोस्तों। तो आपका इसके बाद रहेगा और कुछ देखता हो है कि नहीं, बस रनिंग, बस रनिंग ही होगा और तो कुछ नहीं, ठीक है। और आगे देख लेते हैं कुछ है कि नहीं। ये देखिए ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए जो है ये दस प्रतिशत का छूट देगा, ठीक है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, जिसे मैं पहले ही वीडियो में बता दिया था कि ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए जो है टेन परसेंट आरक्षण मिलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और कुछ खास है कि नहीं। इधर देखिए एस सी कैटेगरी के लिए जो है पाँच वर्ष का छूट दिया गया है, ठीक है। अधिकतम में पाँच वर्ष का छूट दिया गया है। और एस टी कैटेगरी के लिए भी पाँच वर्ष का छूट दिया है और ओ बी सी कैटेगरी के लिए भी पाँच वर्ष का छूट दिया गया है। और ई डब्ल्यू एस के लिए कोई छूट नहीं है, ठीक है, ई डब्ल्यू एस के कोई छूट नहीं है। और आगे बढ़ते हैं, क्या है देखता हूँ। ऑनलाइन आवेदन जो है इस वेबसाइट पे जो है मिल जाएगा आपको, सत्ताईस दिसंबर से शुरू हो जाएगा इस वेबसाइट पे। आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो और ये जो नंबर है हेल्पलाइन नंबर, इसमें आप कांटेक्ट करके पता कर सकते हो और विशेष जानकारी के लिए, ठीक है। आप जब भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे तब आप debit card, credit card, internet banking, UPI से आप जो चार सौ रुपये वो सबमिट कर सकते हो, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो, ठीक है।
तो ये जो है सिलेबस, पूरा सिलेबस आप लोग देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ठीक है। सामान्य ज्ञान जनरल नॉलेज में ये सब जो है पूरा रहेगा, जनरल हिंदी में जो है ये रहेगा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप आराम से जो पढ़ाई शुरू कर दो और मार्केट में से बहुत सारी किताबें मिलेगा, उसको भी लेके आप पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी जो है इसमें संख्यात्मक योग्यता, न्यूमेरिकल एबिलिटी ये सब रहेगा, ठीक है। आप जो है ये सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लेंगे और दौड़ में यदि सिलेक्ट हो जाएंगे तो आराम से जो है UP police का नौकरी मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी, बहुत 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 ही ज़्यादा वैकेंसी है इसमें UP police का। इस वैकेंसी में बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, तो आप लोगों का बहुत मौका है UP police में भर्ती होने का, ठीक है। तो आप लोग बहुत मेहनत कीजिए, ठीक है। और सत्ताईस दिसंबर से आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू कर दीजिएगा, चलेगा सोलह जनवरी तक, ठीक है। और वेबसाइट बहुत बिजी रहेगा, तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि सुबह सुबह नहीं तो रात को जो है अर्ली मॉर्निंग पे नहीं तो रात को ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों, और Tagda Fauji चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।